नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Prateek Patel Ayurved lovers YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में हम पटोल के बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं। यह एक वन्य प्रकार का होता है, वह कड़वा होता है, इसीलिए उसे कटु पटोल भी कहा जाता है। इस प्रकार से उसके फ्लावर होते हैं। यह मानसून की सीज़न में अधिक देखे जाते हैं। यह साउथ गुजरात में बहुत अधिक पाया जाता है। इस प्रकार के फ्लावर आप उस पर लगे हुए देख सकते हो और इजीली आप उसे पहचान सकते हो। इसके फ्रूट्स भी आप देख सकते हो। इस प्रकार के जो परवल के फ्रूट्स रहते हैं उसी तरह के फ्रूट रहते हैं, लेकिन स्वाद में कड़वे होते हैं, इसीलिए इसे कटु पटोल कहते हैं। इस प्रकार की बेल लता होती है और इस प्रकार का फ्लावर पुष्प होता है। आ, ये आप उसके फ्रूट्स देख सकते हो। इस प्रकार की वाइट धारियाँ उस पर आप देख सकते हो। इस प्रकार के पत्ते होते हैं, इससे आप इजीली पहचान सकते हो। चिकित्सा में उसके पूरे पंचांग का यूज़ होता है, इस्तेमाल होता है। पटोल गुण में उष्ण होने के बावजूद भी पित्त को बढ़ाती नहीं है, कफ दोष का शमन करती है, ज्वर को, फीवर को कम करती है, आमला, उदर रोग, रक्त विकार, कुष्ठ, स्किन डिसीज, क्रॉनिक फीवर, पूरे शरीर में जलन होना, दाह होना उसमें लाभदायी है। उसका रेचन के लिए, डायरिया करवाने के लिए उपयोग होता है। इसकी जड़ रूट्स से तीव्र रेचक है, जिससे बहुत अधिक डायरिया होते हैं। उसकी हरे फल की गुद्दी भी रेचक होती है। इसके पत्ते दीपन, पाचन, बल्य, तिक्त, पौष्टिक एवं अधिक मात्रा में लेने से उल्टी और दस्त होते हैं। यह एक आयुर्वेदिक औषधि है जिसे अपने आप कभी भी इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। आपको अगर इस जड़ी बूटी का इस्तेमाल करना हो तो आयुर्वेदिक डॉक्टर के अंडर में रहकर ही करना चाहिए। पटोल के बारे में अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही आयुर्वेद से जुड़ी वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय आयुर्वेद, जय धन्वंतरी।